तो स्वागत है आपका Gyapan Academy के इस बहुत ही ज़बरदस्त इतिहास के क्लास में। सबसे पहले एक काम कीजिए, आप सेशन को प्लीज़ लाइक कर दीजिए, तब हम आपको एक गुड न्यूज़ बता रहे हैं, ठीक है। आपके लिए बहुत मेहनत की है, रात भर जग करके 4-5 बजे सोना पड़ा है और पूरा का पूरा इतिहास का मैराथन एक ही वीडियो में पूरे इतिहास का ऑब्जेक्टिव तैयार हो चुका है बाबू, जो मंडे को अपलोड होगा। तो ज़्यादा से ज़्यादा सेशन को शेयर कीजिए, क्योंकि उस वीडियो को बनाने में बहुत मेहनत लगा है। तो इसमें आप ज़्यादा कमेंट भी कीजिए, कमेंट करने से क्या होगा, पूरा का पूरा फैलेगा चारों तरफ, ठीक है। और उसके बाद से सभी विद्यार्थियों के पास पहुंचेगा एक मैराथन क्लास जो बहुत ही मेहनत के बाद बना है। प्लीज़ इसको लाइक कर दीजिए अगर आपको ऐसा लग रहा है कि मेहनत आपके लिए हुआ है तो। और हाँ, उस वीडियो में आपको मिलेगा संपूर्ण इतिहास का ऑब्जेक्टिव, उसके बाद वाले वीडियो में मिलेगा उसके अगले रोज संपूर्ण इतिहास का जो परीक्षा में पर प्रश्न आएगा वही क्वेश्चन आपको डायरेक्ट देखने को मिलेगा। समझिए तो डायरेक्ट मैच करेगा, इतना बहुत ज़्यादा पूरा प्रीवियस ईयर का निचोड़ निकाल करके उसमें जो इम्पोर्टेंट है वो आपके लिए बाबू तैयार किए हैं। तो इसलिए आपको बोल रहे हैं कि सेशन को एक बार प्लीज़ लाइक कर दीजिए अगर आपके लिए मेहनत हुआ है तो। और ये लेसन जो है ट्वेल्थ क्लास का इतिहास का सेकंड लेसन है। अब ये बहुत मस्त क्यों है, क्योंकि इसमें कहानी बड़ी मज़ेदार है, ठीक है। पूरा का पूरा राजा लोगों में मात्र 3 वंश मेन पढ़ना है। वैसे एक याद रखिएगा, हसीन चेहरा बड़ी हसीन है, ठीक है। तो 3 गो वंश इससे हो जाएगा, ह से हर्यंक वंश, सी से शिशुनाग वंश और न से नंद वंश। शिशु माने छोटा बच्चा होता है ना, नंद लाला तो होता ही है। तो 3 वंश बहुत ही आसान तरीका से ये बनाना है। अब देखिए अगला क्वेश्चन, यहाँ पे फर्स्ट क्वेश्चन यहाँ से शुरू करते हैं बहुत आसान तरीका से। यहाँ देखिए, ईस्ट इंडिया कंपनी के किस अधिकारी ने ब्राह्मी और खरोष्टी लिपि का अर्थ निकाला? तो सुनिए ध्यान से, ब्राह्मी लिपि जो इधर से वगैरह लिखा जाता है, हम लोग जो लिख रहे हैं ये ब्राह्मी लिपि है, इसे देवनागरी भी कह सकते हैं। खरोष्टी हमेशा उल्टा लिखाता है, तो इसको सबसे पहले पढ़ा किसने, कौन सा ईस्ट इंडिया कंपनी का अधिकारी था? तो इसका नाम था जेम्स प्रिंसेस। प्रिंसेस ने पढ़ा था इस खरोष्टी और ब्राह्मी लिपि को, ठीक है। कब पढ़ा था? तो यहाँ लिख दिए हैं 1830 के दशक में जेम्स प्रिंसेप ने खरोष्टी और ब्राह्मी लिपि को लिखा था, ठीक है। चलिए, तक्षशिला विश्वविद्यालय किस राज्य में है? तो ये किस राज्य में स्थित है? तो ये गंधार राज्य। अब कहिएगा ये तक्षशिला सर किस देश में है? ये पाकिस्तान में है। कहाँ पे है? पाकिस्तान में है, याद रखिएगा, ठीक है। यहाँ देखिए तक्षशिला बहुत ही बड़ा विश्वविद्यालय है, ये भी याद रखेंगे। और तक्षशिला एक और आपको इसमें इंफॉर्मेशन दे दे, तक्षशिला भरत के पुत्र, ठीक है, तक्ष के नाम पर, अपने बेटे के नाम पर बनवा दिए तक्षशिला विश्वविद्यालय, ठीक है। शक-, सबसे शक्तिशाली महाजनपद कौन है? तो सबसे पहले महाजनपद में जाने टोटल 16 महाजनपद है। टोटल कितना महाजनपद है बाबू? 16 महाजनपद है, ये आप याद कर लेगा। जिसमें तीन गो बिहार में है। कितना? तीन बिहार में है। और बिहार पूरे सोलह महाजनपद में सबसे मस्त और सबसे बड़ा और सबसे शक्तिशाली महाजनपद बिहार का है। सोचो इस तीन गो में, जो कि है मगध महाजनपद, सबसे बिला क्या बोलते हैं, शक्तिशाली है, विशाल है, ठीक है। तो मान लीजिए सोलह गो है, आठ गो उत्तर प्रदेश में महाजनपद और तीन बिहार में महाजनपद, दो है अफगानिस्तान और पाकिस्तान में, ठीक है। ये आपको याद हो गया। राजस्थान में एक है, ठीक, और एक मध्य प्रदेश में है, और जो बच गया वो डायरेक्ट दक्षिण भारत में। तो ये आपको याद नहीं रखना है, बस याद रखिए आठ गो उत्तर प्रदेश में और तीन कहाँ है महाजनपद, बिहार में, ठीक। अब फिर दिमाग में आएगा बाबू महाजनपद क्या होता है, तो सुनिए, पहले लोग गाँव में रहते थे ना, गांव के बाद से जब लोहे का आविष्कार हो गया, वैदिक काल में लोहा का आविष्कार हुआ था, ठीक है, तो आविष्कार हो गया तो धीरे धीरे लोहा से मतलब कंपनी वगैरह बनने लगी। क्या बनने लगे? फैक्ट्री लोग बनाने लगे, क्योंकि लोहा का ही तो बड़ा बड़ा मशीन बनेगा ना। उसके बाद से वो गांव से निकलने लगे, निकलने लगे तो मान लीजिए इस स्थान पर जाएंगे तो महाजनपद, जन माने होता है लोग, यानी लोगों का पद, पद माने पैर होता है, लोगों का पद इधर एक हन दो दो गो आया, लोग यहाँ आने लगे व्यापार करने, तो पहले बना जनपद। और जब बहुत बड़ा ये टाउन शहर बहुत बड़ा हो गया नगर, तो इसे बोले महाजनपद, ठीक है। तो सबसे विशाल और शक्तिशाली महाजनपद मगध महाजनपद है। बिहार का और है कौन कौन, यहाँ देखिए वज्जी और चंपा, तो तीन महाजनपद हो गया है कि नहीं, वज्जी और चंपा, ठीक है। यहाँ कौन हो जाएगा बिहार का तीन महाजनपद, चंपा और वज्जी, ठीक है। चंपा जी याद रखो ना, चंपा जी और मगध, तीन को बिहार में हो जाएगा। चलिए इसमें देखते हैं इनमें से किस की राजधानी राजगृह है, तो मगध की राजधानी राजगृह होगा। अब कहेगा सर ये मगध की राजधानी किसने बनाया था राजगृह, तो सुनिए अभी बताए थे आपको, हर्यंक वंश के शासक, उसका नाम था बिंबिसार। बिंबिसार ने राजधानी कहाँ बनाया था, राजगृह बनाया था, ठीक है। हर्यंक वंश में ना लगातार आपको पढ़ना है, हर्यंक वंश में पहला राजा बिंबिसार, इसका पुत्र का नाम था क्या, अजातशत्रु, इसके पुत्र का नाम था उदयन, ठीक है। बिंबिसार तो इन्होंने राजगीर अपनी राजधानी बना दी, लेकिन इनकी हत्या इनके पुत्र नहीं कर दी। क्या कर दी, पुत्र नहीं। वजह क्या था, जो ये क्या बोलते हैं बिंबिसार जो है, ठीक है, वो इतना शादी करते थे, बेटा का नंबर ही नहीं आने देते थे, जिसके वजह से क्या किया, अजात शत्रु ने अपने पिता की हत्या कर दिया। बोला कि बाबूजी अब हमारा नंबर है ब्याह करने का, ठीक। और इस अजात शत्रु की हत्या उदयन ने कर दी, क्योंकि वही काम ये भी कर रहा था और इसका शादी भी नहीं हो रहा था, तो इसकी हत्या। तो इसीलिए अजात शत्रु को पता है क्या कहा जाता है, पितृहंता, पिता की हत्या करने वाला कहा जाता है। चलिए यहाँ पे लिख भी दिए हैं कि हर्यंक वंश के शासक बिंबिसार ने राजधानी राजगृह बनाया था। हर्यंक वंश की शुरुआत 544 से यहाँ देख लीजिए 412 ईस्वी के बीच हुआ था, जिसमें पहला राजा का नाम बिंबिसार था, ठीक। और इसमें एक बहुत ही अच्छे वैद्य थे उस समय के डॉक्टर, जो सबकी जीवन बचा लेते थे, जिसका नाम था कौन? जीवक। याद रखिएगा जीवक था। बिंबिसार के बाद अजातशत्रु है, वही पिता की हत्या करने वाला। फिर इनके बाद आए इनके बेटा उदयन, और उदयन ने पाटलिपुत्र की स्थापना की। याद रखिएगा उदयन ने पाटलिपुत्र का उदय किया था, ठीक है। ये आपको याद हो गया था, याद हो गया होगा, याद हो गया था नहीं, ठीक है। अजातशत्रु को पितृहंता भी कहा जाता है। और सुनिए, इनमें भी एक वर्षकार नामक गुप्तचर थे, वर्षकार। अब यही गुप्तचर तो चढ़ा दिया अजातशत्रु को, सुनो तुम्हारे बाबूजी खाली बाबूजी खाली शादी विवाह कर रहे हैं, ठीक है, तो एक काम करो ना, तुम इनको निपटा दो, निपटा दो और शादी कर दो। ये कौन बोला था? एक वर्षकार था, ठीक है। अब आते हैं हर्यंक वंश जब खत्म हुआ तो हसीन नाम याद रखो, चेहरा बड़ी हसीन है। तो उसके बाद से आया शिशुनाग वंश। अब कहेगा ये कैसे आ गया सर, तो सुनिए, लास्ट वाला शासक था नाग दशक, नाग को नाग नहीं काटा, शिशुनाग, तो शिशुनाग वंश हो जाएगा। शिशुनाग वंश ने में जो राजा थे शिशुनाग, अपनी राजधानी वैशाली बनाई। ये रट लीजिएगा, वैशाली किसने बनाया था? ये शिशुनाग। और राजगृह किसने बनाया था? बिंबिसार। इसके बाद से काला अशोक, काला अशोक बहुत ही मतलब ताकतवर शासक था। देखिए अशोक माने होता है जिसको कभी दुख ना हो, अकाल माने होता है बुरा वक्त, ऐसे बोल सकते हैं। तो जो दुखों को भी दुख पहुंचा दे उसी को बोलते हैं काला अशोक, ठीक है। तो इसमें बौद्ध संगति भी हुई थी, किसके समय में? ये काला अशोक के समय में, ये भी आप याद रखेंगे, ठीक है। बौद्ध संगति नहीं समझ रहे हो, बौद्ध संगति माने बौद्धों के ग्रुपों द्वारा मीटिंग हुआ था, ठीक है, दूसरा बौद्ध संगति। अब आते हैं नंद वंश। नंद वंश में महापद्म नंद थे, ये कैसे याद रखिएगा, तो लास्ट वाले शासक नंदी वर्मन को नंद ने मार दिया, महापद्म नंद। ये नंद महापद्म नंद था कौन? इन्हीं का सेनापति था, तो सेनापति निपटा के खुदे राजा बन जाते थे, ठीक है। अब यहाँ थोड़ा सा एक जगह मिस्टेक हुआ है, बता रहे हैं, ये दोनों डेट एक ही लिखा गया है। पाँच हर्यंक वंश 544 में शुरू हुआ, 412 ये भी वही हो गया, जबकि ये शुरू हुआ था 412 से लेकर के 344 तक, ठीक है। तो थोड़ा सा ये मिस्टेक हो गया बाबू, सॉरी इसके लिए, ठीक है। अब रात को दो दो तीन दिन बजे तक तैयार करना पड़ता है, तो फिर वो थोड़ा सा मिस्टेक हो जाता है, भावनाओं में बह जाते हैं। यहाँ देखिए नंदवंश, नंदवंश में महापद्मनंद शासक बने और ये कह रहे थे राजपूतों से नफरत करते थे, जितने भी राजपूत क्षत्रिय जाते बोले थे सबको मरवा दिए, लगभग माने जो भी उनके सैनिक में था लो राजपूत सबको मार दिए थे वो, ठीक है। और ये सबसे बड़ा सेना बना था कि इनको कोई हरा नहीं सके। और इन्हीं महापद्म नंद, नंद का लड़का घनानंद हुआ, याद रखिएगा। और घनानंद को इतना घमंड था कि बाबूजी हमारे इतना सेना बनाए हैं, ठीक है, तो हमको किसी चीज़ की कमी ही नहीं है, ठीक है। तब तक इसी समय जब घनानंद राजा था, अब यहाँ समझ लीजिए, जिस वक्त घनानंद राजा था उस वक्त इधर से सिकंदर इस पर आक्रमण करने मगध पर चल दिया, मगध के ही शासक थे ये, ठीक। और उस समय घनानंद जो थे, घनानंद एकदम अपने पूरा का पूरा घमंड में चूर थे कि मेरा बहुत बड़ा शासक है, जबकि सिकंदर पूरे विश्व विजेता बोला जाता है, पूरे विश्व को जीत चुका था, ठीक है। बस किसको छोड़ करके, बिहार के मगध को नहीं जीत पाए भाई, बिहारी बड़ी खतरनाक होते हैं। यहाँ देखो, घनानंद को समझाने आए इनके गुरु, जिनका नाम था चाणक्य। चाणक्य मतलब गुरु थे एक तरह से, ठीक है। तो चाणक्य जब इनको समझाने आए तो घनानंद बोला कि बुढ़ऊ आप निकलिए यहाँ से, हमको कोई नहीं मारेगा, हमारे पास बहुत ताकत है, ठीक है। और चाणक्य का बाल पकड़ करके और महल के बाहर फेंकवा दिए। उस वक्त चाणक्य की चोटी खुल गई थी, चोटी को शिखा बोला जाता है। तो चाणक्य ने कसम खाया कि देख घनानंद, तेरा विनाश हो के रहेगा और मैं कराऊंगा तेरा विनाश, और तभी ये शिखा यानी चोटी बांधूंगा। उस समय चाणक्य ने एक लड़का को देखा कि कितना लड़का तेज है, जिसका नाम था चंद्रगुप्त, ठीक है। चंद्रगुप्त को शिक्षा देना शुरू किया और इसको बोला, समझाया कि तुमको घनानंद को मार करके और अगला वंश मौर्य वंश बनाना है। तो वही चंद्रगुप्त जब बड़ा हुआ तो क्या किया, घनानंद को मार करके और मौर्य वंश का स्थापना किया। इस तरह से इसका नाम है चंद्रगुप्त मौर्य। अब ये मार कैसे दिया भाई उतने बड़े राजा को, तो बता रहे हैं चंद्रगुप्त मौर्य का सेटिंग चलने लगा, पता है किसे, उसकी बेटी दुर्धरा से। किससे, दुर्धरा से। याद हुआ, दुर्धरा से। देखो कोई चीज़ दूर रखते हो सामान तो क्या कहते हो, तनी दूर धरा, तो दुर्धरा से शादी की। और दुर्धरा सभी अपने पापा के घनानंद के सभी बातों को चंद्रगुप्त को बता देती थी। इस तरह से चंद्रगुप्त बहुत ही समझदार होकर के और इनको साजिश के तहत घनानंद को मार दिया। अब यहाँ पे मौर्य वंश की स्थापना हो गई। मौर्य वंश की स्थापना चंद्रगुप्त मौर्य ने की। इनके बेटे का नाम है बिंदुसार और बिंदुसार के बेटे का नाम है अशोक। लेकिन बिंदुसार का एक ही लड़का नहीं था, लगभग माना जाता है कि बिंदुसार के सौ पुत्र थे, जिसमें निन्यानवे को अशोक ही मार दिया और राजा बन गया खुद, ऐसा लोगों का मानना है, ठीक है। और हाँ, ये दोनों महान है, लेकिन ये कोई महान नहीं। हाँ, एगो में महान काम जरूर किया है, प्रोडक्शन बहुत अच्छा है, सौ गो लड़का पैदा किया है। यहाँ देखो, चलिए अगला यहाँ पे देखिए, चंद्रगुप्त मौर्य के गुरु चाणक्य। चंद्रगुप्त मौर्य गुरु कौन है? चाणक्य। इन्हें कौटिल्य भी कहा जाता है, विष्णुगुप्त भी कहा जाता है, ठीक। चंद्रगुप्त मौर्य की पत्नी का नाम थे दुर्धरा और एक पत्नी का नाम थी कर्नेलिया, ठीक। चंद्रगुप्त मौर्य के याद है गया। अब कहेगा सर ये दो कैसे हो गए, तो सुनो ध्यान से, अब यहाँ पे कहानी यहाँ समझा रहे हैं। आप जानते हैं कि ये पूरा का पूरा भारत है और भारत में यहाँ एक मगध है, बिहार वाला हिस्सा है, ठीक है। आप ऊपर थोड़ा समझ लीजिएगा। यहाँ पे घनानंद राज कर रहा था, जी लिख दे रहे हैं, जी से घ, घनानंद राज कर रहा था। जब इधर से सिकंदर लड़ाई करने आया तो उस वक्त वापस चला गया। वापस क्यों चला गया, इसका वजह बता रहे हैं, ठीक है। क्योंकि पूरा का पूरा हल्ला फैला दिया गया सिकंदर के सेना में कि बिहार में जाने के बाद भूत चुड़ैल पिशाच वगैरह होता है। तो बेचारा डर करके भाग गया। ये भी वजह था कि क्यों डरा, क्योंकि पता है जिस नदी में सिकंदर की सेना पानी पीती थी उस नदी में विष मिला दिए थे कौन, चाणक्य के द्वारा विष मिला दिया गया था। अब जो जो वो पी रहा था, ठीक है, जो जो नदी पी रहा, नदी का पानी पी रहा था, उस जो भी तालाब था, तो वो मर जा रहा था, उसकी मृत्यु हो जा रही थी। और उसमें फैल चुका था ऑलरेडी, पहले ही बात फैला दिया गया था कि इस नदी को जो पार करेगा वो मर जाएगा, वहाँ पे भूत वगैरह होता है, इस तरह का कुछ बातें थी, ठीक है। सिकंदर वापस चला गया, लेकिन इसका एगो सेनापति था जिसका नाम था सेल्यूकस। सिकंदर के सेनापति का नाम सेल्यूकस था। सिकंदर के सेनापति सेल्यूकस बोला कि हम तो जाएंगे, कुछ तो यहाँ गड़बड़ है, ठीक है। तो वो गया, किससे लड़ाई किया? उस वक्त यहाँ के राजा चंद्रगुप्त मौर्य बन चुके थे। चंद्रगुप्त मौर्य से लड़ाई किया, बेचारा लड़ाई में जीता नहीं, लेकिन सेल्यूकस ने अपनी बेटी गंवा दिया। यानी कि चंद्रगुप्त मौर्य ने किससे शादी कर लिया? सेल्यूकस निकेटस की बेटी से शादी, उसका नाम था कर्नेलिया। तो इस तरह से यहाँ समझिएगा, चंद्रगुप्त मौर्य पहले घनानंद को हराए तो उनकी बेटी दुर्धरा से शादी किए, और सेल्यूकस को हरा के कर्नेलिया से शादी किए। तो दुर्धरा बड़ी नाराज हुई कि हमसे कितना प्यार मोहब्बत करते थे बताइए, और इससे शादी कर लिए। यहाँ देखिए, अब यहाँ देखिए तो चंद्रगुप्त मौर्य ने गुजरात में सुदर्शन झील का निर्माण करवाया और सिकंदर आक्रमण किया था। ये दोनों डेट एग्जाम में कभी-कभी डाउट में दे देता है। तो 323 या फिर 321 ईसा पूर्व में सिकंदर ने आक्रमण किया था। सिकंदर का सेनापति का नाम था सेल्यूकस निकेटस, ठीक। ये इन्होंने क्या किया था, क्या इन्हीं के बेटी कर्नेलिया थी, ये जो है ना कर्नेलिया, इन्हीं के बेटी। अब ये चले गए हार करके वापस कहाँ पे, ये क्या बोलते हैं, यूनान, यूनान से आए थे ये लोग। जब ये यूनान चले गए तो टेंशन था कि पता नहीं हमारी बेटी वहाँ चंद्रगुप्त मौर्य के पास खुश होगी कि नहीं होगी। तो पता है क्या किए, एक व्यक्ति को भेजे दूत को, जिसका नाम था मेगास्थनीज। मेगास्थनीज याद रखिएगा, दूत को भेजे, कौन भेजा आपसे पूछा जाएगा मेगास्थनीज किसके दूत हैं, तो सेल्यूकस के दूत थे। अब नाम याद नहीं होगा ना, कमेंट कीजिए याद हो जाएगा, ठीक है। एक बार कमेंट कीजिए सेल्यूकस निकेटस, ठीक है। अब जब ये भेजे कि जाओ चेक करो हमारी बेटी कैसी है, तो मेगास्थनीज, मेगास्थनीज बोले कि पता है आप, मतलब बेटी बहुत अच्छी है, भारत के लोग बहुत इज्जत कर रहे हैं, ठीक है। और इस तरह से यहाँ पे पूरे भारत को घूमा कौन, मेगास्थनीज। और मेगास्थनीज घूम करके पूरे इंडिया के बारे में लिखा एक पुस्तक जिसका नाम था इंडिका। कितना अच्छा पुस्तक है ना इंडिका, कितना जल्दी याद हो जाएगा। इंडिया के बारे में लिखा इंडिका में, याद हो जा रहा है कि नहीं। और एक चीज़ इसमें लिख दिए थे, आपको थोड़ा एक्स्ट्रा जानकारी दे रहे हैं। उन्होंने लिखा था कि जितना भी भारत के लोग होते हैं ना, जैसे अभी वो काम कर रहे हैं, वो पता है कहानी सुनना बड़ी पसंद करता है, लेकिन लिखना कोनो नहीं चाहता है। जैसे आप कर रहे हैं अभी, खाली कहानी देख रहे हैं, लिखना चाहते हैं। तो ये कौन बोला था, मेगास्थनीज, पुराने लोग सही बोले हैं। यहाँ देखिए, चंद्रगुप्त मौर्य की मृत्यु हो गई श्रवणबेलगोला में, किस विधि से, संलेखन विधि से। अब कहेगा संलेखन विधि क्या होता है सर, तो देखिए जो व्यक्ति अपने शरीर को तड़पा करके मरता है, ठीक है। देखिए संलेखन विधि आता है जैन धर्म में, किस में आता है, जैन धर्म में आता है। जैन धर्म में कहा जाता है कि अपने शरीर को तड़पा के मारो ताकि आपकी आत्मा इतना डर जाए कि दोबारा इंसान का जन्म नहीं ले, ठीक है। तो इसी को संलेखन विधि कहते हैं, ठीक है। भूखे प्यासे प्राण त्याग दिए कौन, चंद्रगुप्त मौर्य संलेखन विधि द्वारा जैन धर्म का ये रूल होता है। सेल्यूकस निकेटस के दूत का नाम क्या था? मेगास्थनीज, जिन्होंने इंडिका पुस्तक लिखा था, ये हम आपको बता दिए। अब बात करते हैं यहाँ पे अशोक। चंद्रगुप्त मौर्य के बाद बिंबिसार, अब बिंबिसार के बाद मौर्य वंश का राजा अशोक था, ठीक है। अशोक जो था ये बहुत ही महान राजा था, ठीक है। मगध का अखंड भारत का निर्माण का मतलब श्रेय इसको भी जाता है। अशोक बहुत ही महान शासक था, लेकिन इन्होंने अपने लाइफ में एक गलती बहुत भारी कर दी। एक था कलिंग, उड़ीसा का एक जगह है इधर कलिंग, कलिंग पर आक्रमण करके यहाँ पे सभी बड़े बूढ़े बच्चे को सबको मार दिया था। इतने महान होने के बाद आखिरकार ये मार क्यों दिया, तो सुनो ध्यान से। हुआ यूं, इस कहानी कुछ इस प्रकार से है कि कलिंग, कलिंग की एक महारानी थी, एक लड़की थी, उनसे मतलब किसका, अशोक का अफेयर चल रहा था, यानी चाहते थे कि उससे शादी कर ले। और जाके उस लड़की से बोले कि एक काम करो, तुम जाके बोलो कि हम सम्राट अशोक से शादी करना चाहते हैं, कोई भी तैयार हो जाएगा, क्योंकि मगध के अंदर तो सब लोग आते हैं, ठीक है। और यहाँ पे छोटा सा राजा कलिंग का क्या करेगा। लेकिन कलिंग में रूल था कि कलिंग की लड़की का शादी कलिंग के लड़का वहाँ पे जो भी होगा उसी राज्य में होगा, ठीक है। तो कलिंग के राजा मना कर दिए। तब तक अशोक को आ गया गुस्सा और कर दिया कलिंग पर चढ़ाई। चढ़ाई करके सबको गुस्सा में मार दिया। और जैसे ही मेन गेट खुला वहाँ कलिंग के दरबार का, तो गेट खुला तब तक आंख बंद एकदम समझो मारने में इतना अशोक धूत था कि डायरेक्ट तलवार एकदम खींचा और जो भी गेट खुला उसको सर धड़ से अलग कर दिया। जब सर धड़ से अलग किया उस वक्त पता है क्या हुआ, जिसका सर जमीन पर गिरा एकाएक जब देखा तो उसी लड़की का था जिससे कि अशोक प्यार मोहब्बत में पड़ा हुआ था। वहाँ से वो पगला गया और बोला कि आज के बाद हम युद्ध को त्याग देंगे। तो आपसे क्वेश्चन पूछा जाएगा, कलिंग युद्ध किस युद्ध के बाद अशोक ने युद्ध को ही त्याग दिया? तो ये कलिंग युद्ध याद रखिए। कलिंग युद्ध के बाद, कलिंग युद्ध कब हुआ था? तो कलिंग युद्ध हुआ था 261 ईसा पूर्व में हुआ था, ठीक। कलिंग युद्ध की चर्चा अशोक ने कब किया है? तो अशोक का टोटल 14 गो अभिलेख लिखा है, 14 गो मान लो कि लेख लिखा है, जिसमें 13 नंबर अभिलेख में बोला है कलिंग युद्ध के बारे में जिक्र है। याद देखिए अभिलेख नंबर आज 14 में पता है क्या 14वां अभिलेख में क्या लिखा है, ठीक है। 14वें अभिलेख में लिखा है कि भाई मेरे लिखने में जो भी त्रुटि अगर हो, गलती हो, तो हम जिम्मेदार नहीं हैं, लिखने वाला जिम्मेदार है, ठीक है। अब देखिए कलिंग युद्ध की चर्चा एक और जगह है। कलिंग कहाँ पे पड़ता है? उड़ीसा में है, उड़ीसा में है ना। तो उड़ीसा के राजा भी लिखे हैं कि पता है हमारे यहाँ आक्रमण हुआ था, तो उस हाथी गुफा अभिलेख एक है, उसी में लिखे हैं कलिंग युद्ध की चर्चा। तो दो आपको याद हो गया होगा। अब वहाँ के राजा का क्या नाम था? राजा का नाम था खारवेल। उड़ीसा के राजा खारवेल का हाथी गुफा अभिलेख है, ये भी क्वेश्चन आप याद रखेंगे। अगला क्वेश्चन देखिए, अगला क्वेश्चन है किस युद्ध के बाद हृदय परिवर्तन हुआ था? तो आपको याद होना चाहिए कलिंग युद्ध। और उसके बाद से उन्होंने धम्म यात्रा शुरू कर दी। भाई अब सन्यासी बनने के चक्कर में लग गए। ऐसा नहीं है कि शादी नहीं की थी, शादी और भी किए हैं, ठीक है। उनकी पत्नी एक और थी, प्रिय पत्नी बेचारी, जिसका नाम था क्या? कारूबाकी। इनका अभिलेख का नाम है कौशाम्बी अभिलेख, ठीक है। अशोक का अभिलेख बहुत सारे भाषाओं में लिखा है, लेकिन सबसे मुख्य ब्राह्मी लिपि है, ठीक है। कौन सी लिपि है? ब्राह्मी लिपि। अगला क्वेश्चन देखिए, भारत का सबसे प्राचीनतम लिपि ब्राह्मी, ठीक है। उसके बाद से कलिंग युद्ध का वर्णन कौन कितने नंबर अभिलेख में है? तेरह नंबर अभिलेख में, अशोक के तेरह नंबर अभिलेख में कलिंग युद्ध की चर्चा। पाटलिपुत्र को किस राजा ने सर्वप्रथम अपनी राजधानी बनाई? तो सबसे पहले पाटलिपुत्र को उदयन ने न हो जाता, उदयन ने पाटलिपुत्र का उदय किया था। जीवक ने वैद्य की शिक्षा कहाँ से ग्रहण की? जीवक एक वैद्य था ना, किसके वैद्य था? हर्यंक वंश में पहला बिंबिसार का वैद्य था ये, याद रखिएगा, ठीक है। उन्होंने तक्षशिला से यहाँ पे विद्या ग्रहण किए थे, ठीक है, याद रखिए। चलिए, किसने कहा वास्तविक सुकर्म वह है, माने सबसे अच्छा सुख वह है जो प्रजा को सुखी और संपन्न देखे। ये कोई ज्ञानी आदमी कौटिल्य ही कहा है। कौटिल्य समझ रहे हो कौन है बाबू? यहाँ पे कौटिल्य चाणक्य को ही बोलते हैं, इनको ही विष्णुगुप्त बोला जाता है, ठीक है। यहाँ देखिए, मौर्य वंश का अंतिम शासक बृहद्रथ था और इसके पुत्र का नाम था जरासंध। तो आपसे पूछेगा जरासंध का संबंध किससे है, तो यहाँ बृहद्रथ से, यहाँ पूछ भी दिया है तो यहाँ बृहद्रथ, लेकिन मौर्य वंश इसका उत्तर होना चाहिए, वंश का पूछा है तो अब बृहद वंश, बृहद्रथ वंश भी यहाँ पे हो जाएगा। तो आप आंसर में आपको दे रहा है बुक में यहाँ बी, ठीक है। शक संवत, अब यहाँ पे मामला फंस रहा है। शक संवत की शुरुआत वैसे अठहत्तर बीसी में होती है। ये होता क्या है? तो ये कैलेंडर है। क्या है? कैलेंडर समझते हो ना, जैसे हम लोग अभी 2024 चल रहा है, तो 2024 चल रहा है, तो ये किस कैलेंडर के हिसाब से? इस कैलेंडर का नाम है ग्रेगोरियन कैलेंडर, अंग्रेजों ने बनाया था। लेकिन पहले के ज़माना में एक कैलेंडर था शक संवत कैलेंडर, और एक और कैलेंडर था विक्रम संवत कैलेंडर, विक्रम संवत कैलेंडर, ठीक है। तो अब कहेगा सर होता क्या है, तो ये अठारह साल सॉरी अठहत्तर साल बाद का और ये अठारह साल अठहत्तर सॉरी संतावन साल पहले का बताता है। जैसे नहीं समझे तो ऐसे समझिए, सुनिए ध्यान से। मान लीजिए कि अभी चल रहा है 2024, किस हिसाब से? ग्रेगोरियन अंग्रेजों के कैलेंडर के हिसाब से। लेकिन अगर हम अब यही आपसे बोलें कि विक्रम संवत के हिसाब से अभी कितना चल रहा है, तो मात्र इसमें तुम संतावन साल जोड़ दो, कितना साल? संतावन साल आगे, तो इसके हिसाब से ये 2081 चल रहा है। क्या चल रहा है? 2081। और उस हिसाब से अगर हम बोले शक संवत के हिसाब से कितना चल रहा है, तो इसमें से अठहत्तर इसी में शुरू होता है, अठहत्तर साल घटा दो, क्या चढ़ा दो? अठहत्तर। तो आप किसी से बोलेंगे ना कि 2081 चल रहा है तो चुपचाप एकदम देगा ये क्या बोल रहा है, पगला गया है, लेकिन बोल देना विक्रम संवत के अनुसार बोला गया है, ठीक है।
यहाँ पे। अब ये विक्रम संवत जो कैलेंडर है या शक संवत, ये कनिष्क ने, कुषाण वंश के राजा कनिष्क ने अपनाया था। पहले तो ये राजा बना अठहत्तर में, उसी वक्त इन्होंने शक संवत कैलेंडर भी बना दिया, ठीक है, ये आपको बता दिए हम। चंद्रगुप्त मौर्य की मृत्यु श्रावण बेलगोला में हुआ था, संलेखन विधि यानी तड़पा के खुद को मारे थे, ठीक है, उनकी मृत्यु हुआ था। चंद्रगुप्त मौर्य की मृत्यु कहाँ हुई थी? श्रावण बेलगोला। अगला क्वेश्चन, अगला क्वेश्चन है, विश्व में पाई जाने वाली पहली धातु तांबा है, ठीक। अगला क्वेश्चन देखिए, मेगास्थनीज किसका, किसका दूत था? ये सेल्यूकस निकेटस का आया था चेक करने की भाई कार्नेलिया ठीक है कि नहीं है, ठीक है, कार्नेलिया, कार ले लिया, याद रखो ना, आए थे यहाँ पे लड़ने के लिए या कार दे के चलेगा, मैंने कार्नेलिया को दे के चलेगा। पाटलिपुत्र नगर की स्थापना किस नदी के किनारे? गंगा और सोन। तो वो तो जानते ही हो पटना गंगा और सोन है। जैसे आप बिहार ऐसे देखे हो, ऐसे मान लो थोड़ा देर के लिए बिहार हो गया, तो यहाँ पे ऐसे गंगा नदी जाती है, इधर से सोन नदी जाती है, यहीं पे तो पटना है, तो दोनों के संगम पर पटना है। इंडिका पुस्तक आया था मेगास्थनीज कार्नेलिया को देखने और इंडिया को घूम करके इंडिका पुस्तक की रचना कर दी मेगास्थनीज। और इसमें थोड़ा लेखक के जिक्र कर दें, और भी कुछ है, इनमें एक है हरिसेन। हरिसेन पता है समुद्रगुप्त, याद रखिएगा समुद्रगुप्त के दरबारी कवि थे। समुद्रगुप्त बहुत ही गुप्त वंश का महान शासक है, बहुत ही महान शासक है, ठीक है। समुद्रगुप्त याद रखिए, समुद्रगुप्त कहा जाता है कि पूरे भारत पर इसका भी अधिकार हो गया था जब यह राजा था, ठीक है। इस इलाका से इस इलाका तक पूरा समुद्रगुप्त का शासन चल रहा था। तो इसी में हरिसेन, हरिगौड़ को भी बोला जाता है, हरिसेन इसी में क्या प्रयाग प्रशस्ति अभिलेख लिखे हैं, इसी के दरबार में कवि थे। अगर बात करें बाणभट्ट, तो बाणभट्ट क्या थे? हर्षवर्धन की जीवनी लिखे थे, हर्षचरित्र, ठीक है। वर्धन वंश का राजा हर्षवर्धन था, ठीक है, ये भी आप याद रखेंगे। इसी के समय में एक चीनी यात्री आया था ह्वेनसांग, तो ह से हर्षवर्धन, ह से ह्वेनसांग भी हो जाएगा। चलिए ये तो बहुत आसान है। कुबेर किसे बोलते हैं? कुबेर बोलते हैं धन के देवता को कुबेर, वरुण बोलते हैं हवा के देवता को, ठीक है। तो वरुण में वो आ रहा है, हवा में भी वो आ रहा है, ये आपको एक याद करना पड़ेगा। लोग नहीं कहते हैं कि बाप रे उसको कुबेर का खजाना मिल गया, तो कुबेर धन के देवता हैं, वरुण हवा के देवता हैं, इंद्र भगवान वर्षा के देवता हैं, यम यमराज मृत्यु के देवता है। तो हमने लिखी इसमें कौन सा धन के देवता है, तो ये हो जाएगा धन के देवता कुबेर, ठीक है। अगला क्वेश्चन है हवा के देवता कौन है, तो हवा वह है ना, तो वरुण हो जाएगा। तो आप बता दीजिए वर्षा के देवता कौन है कमेंट में। देखिए कमेंट बाबू कीजिएगा ना, आपको याद हो जाएगा। चलिए, सूक्तों का व्यवस्थित ज्ञान के संग्रह को, सूक्त द्वारा जो ज्ञान अर्जित किया जाता है उन ऋग्वेद, ऋग्वेद कहा जाता है। क्या कहा जाता है? ऋग्वेद, जिसमें एक हज़ार अट्ठाईस सूक्त हैं, दस मंडल है। तो क्वेश्चन पूछा है कि ऋग्वेद में, में अलग होगा, कुल कितने सूक्त हैं? एक हज़ार अट्ठाईस। मंडल पूछेगा तो दस, पहले दस फिर दस लिख के अट्ठाईस, तो मंडल दस और दस अट्ठाईस क्या हो जाएगा? सूक्त हो जाएगा।
अगला क्वेश्चन यहाँ देखिए, थोड़ा सा इसको समझ लीजिए। यहाँ पे पूछे कि वेदांग, वेद नहीं, वेद तो चार है, वेद की संख्या कितनी, वेदों की संख्या चार है, वेदांग की संख्या छः है। तो ये वेद कैसे पहचानोगे, एगो ये हारसिन एक दो तीन और एक है हारसिन चार। टोटल वेदों को लिखने में चार चीज़ों का यूज हुआ है, तो वेद चार और वेदांग को लिखने में छः, तो वेदांत की संख्या छः, वेद की संख्या चार। वेद कौन कौन है, ऋग्वेद। ऋग्वेद जो किताब है इसमें मंत्र की चर्चा है। यजुर्वेद में युद्ध की चर्चा, क्योंकि य से युद्ध होता है, य से यजुर भी होता है। और यज्ञ की चर्चा, किसकी चर्चा, यज्ञ की चर्चा। सामवेद, स से साम, स से संगीत, शाम को संगीत सुनते हैं ना, संगीत इस किताब में ज़्यादा लिखा गया। अथर्ववेद बहुत ही मज़ेदार है, गांव में बड़ी होता है, डाइन भूतिन भूत पिशाच ये सब होता है ना जी, तो ये सब अथर्ववेद में इसकी चर्चा है। अब कहेंगे बीच में सर ये क्या छोड़ते जा रहे हैं, तो देखिए ये वेद है, ये वेद का उपवेद बोला जाता है। जैसे पूछ देगा कि ऋग्वेद का उपवेद क्या हो जाएगा, आयुर्वेद हो जाएगा। तो इस तरह से आप पता होना चाहिए। अब आप बताइए वेदांग की संख्या कितनी है, एक ही में लिखा गया है, सॉरी, वेदांग छः गो से थोड़ा बड़ा लग रहा है ना, छः गो है, लेकिन वेद की संख्या कितनी है, वेदों की संख्या चार है। ठीक, संलेखन विधि क्या है, इस विधि से प्राण त्यागा जाता है जैन धर्म में। किस धर्म में, जैन धर्म में। अगला क्वेश्चन है धम्य, धम्य यात्रा कौन शुरू किया था, अशोक ने। कब, जब बेचारी प्रेमिका को मार दिए थे, सोचे कि अब सन्यासी बन जाएंगे यार, कुछ रहा नहीं जिंदगी में। सोचो कि इनकी पत्नी भी थी अशोक की, पांच गो पत्नी थी, पांचों में सबसे प्रिय पत्नी एक थी कारूबाकी। कौन थी, कारूबाकी। अब फिर भी वो सेटिंग चल रहा था, पता नहीं कैसे कैसे लोग हैं। यहाँ देखो वेदों की संख्या कितनी है, तो वेदों की संख्या यहाँ पे चार हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखिए कनिष्क, थोड़ा ये क्वेश्चन में इधर ऑप्शन गड़बड़ हो गया, लेकिन आपको बता दें कनिष्क जो थे वो कुषाण वंश के राजा थे। कुषाण के राजा कनिष्क, उन्होंने अपना राज्य अभिषेक कब कराया था, अठहत्तर बीसी में। और उन्होंने जैसे ही अपना राज्य अभिषेक कराया तो उन्होंने एक कैलेंडर दिया जिसे शक सम्मत कैलेंडर कहते हैं। क्या बोलते हैं, शक, वो भी अठहत्तर साल अठहत्तर ईस्वी में ही दिए थे। तो याद रखिएगा ये वाला, थोड़ा इसमें ये थोड़ा इधर उधर क्वेश्चन हो गया। वैसे यहाँ पूरा का पूरा हम लिख भी दिए हैं कनिष्क के बारे में। कनिष्क के समय चौथी बौद्ध संगति, बौद्ध संगति माने बौद्ध धर्म के जितने भी लोग थे, बौद्ध धर्म अपनाए थे, उन्होंने बौद्ध का हर साल मीटिंग कराते थे, हर साल नहीं कभी कभार मीटिंग कराते थे। ठीक है, तो चार नंबर का बौद्ध संगति कनिष्क के समय में हुआ था। कनिष्क का राजाभिषेक, राजाभिषेक अठहत्तर ईस्वी में हुआ था। अगला क्वेश्चन है मुद्रा राक्षस किसकी रचना है, तो मुद्रा राक्षस विशाख दत्त की रचना है। चलिए अर्थशास्त्र के लेखक कौन है, तो यहाँ देखिए ये हो जाएंगे कौटिल्य। अब कहिएगा ये क्या है सर, तो मौर्य वंश के जो गुरु थे ना, समझिएगा ध्यान से, मौर्य वंश के जो गुरु थे जिनका नाम था चाणक्य, वो अर्थशास्त्र के ज्ञानी थे। ठीक, उनको कौटिल्य भी कहा जाता है, विष्णुगुप्त भी कहा जाता है और चाणक्य भी कहा जाता है, जो अर्थशास्त्र जानते थे। ठीक है, ये आप याद रखिएगा। अशोक किस वंश का था, मौर्य वंश का अशोक महान राजा था, याद रखिए। ये अशोक महान कब बना, जब इन्होंने युद्ध करना छोड़ दिया।
किस युद्ध के बाद युद्ध करना छोड़ दिया? आप कमेंट में बता सकते हैं, तो कमेंट कीजिए बाबू, याद हो जाएगा। किस युद्ध के बाद से उन्होंने युद्ध करना छोड़ दिया, तो याद रखिए कलिंग युद्ध, ठीक है। भारत का सबसे प्राचीनतम लिपि ब्राह्मी हो जाएगा। कौन हो जाएगा? ब्राह्मी। अब देखिए शक सम्मत कैलेंडर, वही शक कब? अठहत्तर ईस्वी में शुरू किया गया था, आपको बताए थे कौन? कनिष्क ने शुरू किया था जब राजा बना था। ताम्रलिप्त बंदरगाह कहाँ स्थित है? तो ताम्रलिप्त बंगाल में स्थित है। कहाँ पे? बंगाल में है ताम्रलिप्त। चाणक्य भारत के किस शिक्षण संस्था में पढ़ा था? कहाँ पे पढ़ा था, कौन से स्कूल में पढ़ा था? तो तक्षशिला में पढ़ा और यहीं पे ही यहाँ के टीचर भी बन गया, अर्थशास्त्र के टीचर भी बन गया था तक्षशिला। अब पूछिएगा सर तक्षशिला विश्वविद्यालय कहाँ है? ये पाकिस्तान में है, भरत के राजा तक्ष के नाम पर बनाया गया था, ठीक है। भरत के राजा नहीं, मतलब भरत के पुत्र का नाम तक्ष था, उन्होंने ये बनाया था। ये कहाँ है? पाकिस्तान में है, रावलपिंडी जिले में पड़ता है। अगला क्वेश्चन है, भारत प्राचीन में ओदंतपुरी विश्वविद्यालय कहाँ था? बताइए कि प्राचीन समय में ओदंतपुरी विश्वविद्यालय कहाँ था? गंधार, मगध, पंचाल देश में, या फिर ऑप्शन है अंग। तो ये हो जाएगा गंधार, और गंधार कहाँ है? पाकिस्तान में है, ठीक है। तो ये आप याद रखेंगे ओदंतपुरी। अब यहाँ क्वेश्चन है कि ओदंतपुरी विश्वविद्यालय का स्थापना किसने किया था? पाल वंश के राजा गोपाल ने किया था। कौन किया था? गोपाल ने किया था, ये भी आप याद रखेंगे। मगध का प्राचीनतम राजधानी कहाँ है? तो ये हो जाएगा आपका राजगीर हो जाएगा, सॉरी क्या हो जाएगा? राजगीर। अब बताएं कि मगध का प्राचीनतम राजधानी राजगीर है, तो राजगीर अपना राजधानी राजगीर को किसने बनाया था? सबसे पहले वो कौन ऐसा राजा था जिन्होंने राजधानी बनाया था? तो ये आपको याद होना चाहिए कि पहला राजा था बिंबिसार, ठीक है, हर्यंक वंश का राजा था। अब बात करें कि भारत का नेपोलियन किसे कहा जाता है, तो ये कहा जाता है किसे? समुद्रगुप्त को। बहुत ही महान शासक, गुप्त वंश का महान शासक समुद्रगुप्त था, ठीक है। लेकिन पूछे कि गुप्त वंश की शुरुआत किसने किया था, तो श्रीगुप्त ने किया था। किसने? श्रीगुप्त ने गुप्त वंश का शुरुआत किया था। और ये आखिरकार ये इतने महान क्यों कहलाए, इसका वजह क्योंकि ये देखिए गरीबों की मदद सबसे ज़्यादा समुद्रगुप्त करते थे। दूसरा बात कि गुप्त वंश को, पूरे इस वंश को ही स्वर्ण का युग कहा जाता है, क्योंकि इसी समय लोग अच्छा से पढ़ना लिखना शुरू किए थे, ठीक है। तो याद रखेंगे आप ये भी। तो पढ़ाई लिखाई को भाई स्वर्ण युग यानी सोने का युग कहा ही जाता है। किस युग, किस गुप्त शासक को उनके सिक्कों पर वीणा बजाते हुए दिखाई दिया है? सरस्वती माँ का फोटो और वीणा बजाते हुए दिखाई दिया है, तो आप ये पता होना चाहिए कौन सा, समुद्रगुप्त हो जाएंगे। कौन हो जाएंगे यहाँ पे? समुद्रगुप्त। अगला क्वेश्चन है, किस गुप्त शासक को उनके सिक्कों पर, सॉरी यही क्वेश्चन रिपीटेड हो गया है, तो ये रिपीट हो गया है, थोड़ा सा देख लीजिएगा इसको।
गुप्त वंश की राजधानी कौशाम्बी। पहला राजा कौन है? तो ये देखिए, भारत का स्वर्ण काल किसे कहा जाता है? गुप्त वंश को कहा जाता है। श्री गुप्त गुप्त वंश के संस्थापक हैं। इनके लड़के का नाम था चंद्रगुप्त प्रथम, ठीक है। और जब इनके लड़के घूम रहे थे बिहार में, चंद्रगुप्त चंद्रगुप्त मौर्य नहीं, वो मौर्य वंश के हो जाएंगे, चंद्रगुप्त प्रथम श्रीगुप्त के बेटे थे, ठीक। जब ये घूम रहे थे तो हाजीपुर में एक जगह है लिच्छवी, कौन जगह? लिच्छवी। वहीं पे एक लड़की इनको पसंद आ गई जिनका नाम था कुमारी देवी। उनसे ये क्या कर लिए? शादी कर लिए और इनका लड़का हुआ जिसका नाम वही था महान राजा समुद्रगुप्त। जब भी ये घूमता था और घूमता था तो हाजीपुर जाता था तो सब इसको दौहित्र कहते थे। दौहित्र माने होता है नाती। तो बताइए लिच्छवी का दौहित्र किसे कहा जाता है? समुद्रगुप्त को कहा जाता है। और एक और समुद्रगुप्त और भी महान का, इन्हें भारत का नेपोलियन भी कहा जाता है, भारत का नेपोलियन। लेकिन क्वेश्चन पूछ दे कि भारत का शेक्सपियर किसे कहा जाता है, तो कालिदास को कहा जाता है और नेपोलियन समुद्रगुप्त को कहा जाता है, ठीक है। इनके दरबारी कवि का नाम है हरिसेन, जिन्होंने प्रयाग प्रशस्ति लिखा है। अब देखिए समुद्रगुप्त के बाद राजा बने रामगुप्त। ये रामगुप्त ना उतना दिमाग के तेज नहीं थे। इनकी शादी हुई थी ध्रुवा देवी से, लेकिन पता है इन अपना सेटिंग इनके देवर से हो गया, ठीक है। और ये दोनों ने मिल करके रामगुप्त का राम नाम सत्य कर दिया, यानी कि जान से मार दिया, ठीक है। और चंद्रगुप्त द्वितीय ने ध्रुव देवी से शादी कर लिया। ये चीज़ें आप याद रखेंगे, ठीक है। यहाँ पे देखिए चंद्रगुप्त द्वितीय नौ रत्नों में वो कालिदास थे जिन्हें भारत का शेक्सपियर कहा जाता है। और यहाँ पे कुमार गुप्त ने नालंदा विश्वविद्यालय बनाया था। देखिए ये भी महान विश्वविद्यालय माना जाता है। तो आप बताइए गुप्त काल को स्वर्ण युग नहीं बोला जाएगा, क्योंकि इतना महान महान विश्वविद्यालय गुप्त काल के द्वारा ही बनाया गया है, कुमार गुप्त के द्वारा। अगला क्वेश्चन देखिए, गुप्त वंश का अंतिम शासक विष्णु गुप्त। ये क्वेश्चन है, भारतीय इतिहास का कौन सा काल को स्वर्ण काल के नाम से जाना जाता है? तो आपको पता होना चाहिए गुप्त काल को स्वर्ण काल के नाम से जाना जाता है। तो ये आज का आखिरी क्वेश्चन था गुप्त काल। उम्मीद करते हैं कि आपको पूरा का पूरा क्वेश्चन बहुत ही शानदार तरीका से समझ में आया होगा। सेशन को खूब ज़्यादा शेयर कीजिए ताकि हर स्टूडेंट के पास पहुंच जाए, और लाइक के बटन को दबाइए और हर क्वेश्चन को कमेंट कीजिए ताकि आपको पूरा का पूरा क्वेश्चन कमेंट में ही याद हो जाए। तो फिर मिलेंगे हम लोग अगले वीडियो में अगले लेसन के साथ, पूरे मैराथन के साथ। तब तक के लिए जय हिंद और खुदा हाफिज।